Hare Krishna. Srimad Bhagavatam canto one chapter two श्लोक नंबर ट्वेंटी वन। भिद्यते हृदयग्रन्थि छिद्यन्ते सर्वसंशयाः क्षीयन्ते चास्य कर्माणि दृष्टा एवात्मनीश्वरे। भिद्यन्ते हृदयग्रन्थि छिद्यन्ते सर्वसंशयाः क्षीयन्ते चास्य कर्माणि दृष्ट एवात्मनीश्वरे। अनुवाद तात्पर्य श्रील प्रभुपाद के द्वारा, श्रील प्रभुपाद की जय। अनुवाद, इस प्रकार हृदय की गांठ भीज जाती है और सारे संशय छिन्न छिन्न हो जाते हैं। जब मनुष्य अपने आप को स्वामी के रूप में देखता है तो कर्मों की श्रृंखला समाप्त हो जाती है। तो इसको, इसमें इसका ये कहने का मतलब है कि जब हम भगवान श्री कृष्ण के प्रति पूर्णतया सरेंडर्ड हो जाते हैं तो हम हमारा जो भौतिक संबंधों के प्रति जो हृदय का गांठ लगा हुआ है ना, आसक्ति का, तो वो भीज जाती है। और जितना भी संदेह है ना, संशय है, डाउट है, वो छिन्न छिन्न हो जाते हैं, यानी डाउट्स हमारा क्लियर हो जाता है। जैसे अंधकार आपके रूम में घनघोर अंधकार हो गया, जैसे आप कहीं भी से भी रोशनी नहीं है, तो अंधकार में सब वस्तु एक समान सब प्रतीत होता है, लेकिन जैसे ही आपने लाइट जलाया तो हर वस्तु का स्थिति आपको पता चलता है। उसी प्रकार से जब हम आध्यात्मिक जीवन नहीं जीते हैं, कृष्ण के प्रति सरेंडर नहीं होते हैं, तो ऐसा लगता है कि भ्रमित रहते हैं, भौतिक वस्तु रियल लगने लगते हैं। लेकिन जब हम भगवान की सेवा में स्थित हो जाते हैं तो हमें समझ में आता है कि भौतिक और आध्यात्मिक में क्या फ़र्क है, आध्यात्मिक जीवन इतना इम्पोर्टेंट क्यों है, वो तब हमें समझ में आता है। तो इसीलिए जब मनुष्य अपने आप को स्वामी के रूप में देखता है का मतलब है कि आत्मा, हम, हम ये जान जाते हैं कि हम आत्मा हैं और इसमें शरीर जो है ये एक नगर की तरह है, इसमें नौ द्वार है, नौ नथु, दो नथुन है, दो आँख, दो चार, कान दो छः, मुंह पाँच, और ओके, तो इस प्रकार से मलद्वार, मूत्रद्वार, का ना, सॉरी, आँख दो, नाक दो, चार, पाँच, छः हो गया, कान का दो छिद्र, मुंह सात और मलद्वार मूत्रद्वार, तो नौ द्वार हो गया। तो ये नौ द्वार वाले नगर में जो है आत्मा ही स्वामी है। लेकिन हम भ्रमित हो जाते हैं कि हम सोचते हैं हम शायद ये शरीर है, वो शरीर नहीं सोचता है। तो इसलिए कर्मों की श्रृंखला समझ समाप्त हो जाती है जब वो सोचता है, समझता है कि हम भौतिक नहीं है, आध्यात्मिक है।
तो भगवान का वैज्ञानिक ज्ञान प्राप्त करने का अर्थ है उसी के साथ अपने आप को देखना। जहाँ तक आत्मा रूप में जीव की पहचान की बात है, उसके संबंध में अनेक कल्पनाएँ एवं भ्रांतियाँ हैं। तो बहुत लोग जो है भ्रांतियों में भरोसा करते हैं लोग, जैसे आत्मा के बारे में बोलते हैं, लेकिन शास्त्रों के हिसाब से हमें देखना चाहिए कि आत्मा की क्या स्थिति है। भौतिकतावादी लोग तो आत्मा को बिल्कुल नहीं मानते, किंतु अध्यात्मवादी लोग इसकी पुष्टि करते हैं। आत्मा और परमात्मा दोनों की जो सत्ताएँ हैं, गुणवत्ता में जो दोनों एक समान है लेकिन परिमाण में भिन्न भिन्न है, तो ये सब जो है क्लियर करते हैं अध्यात्मवादी जो योगी होते हैं। तो भक्तियों की विधि से हम भगवान के प्रति जो गलत कल्पनाएँ हैं उससे मुक्त हो सकते हैं। कृष्ण की सेवा करने से हमारा जो है ज्ञान प्रकाशित हो जाता है और हम हृदय का जो कलमश है, भौतिक कलमश, वो नष्ट हो जाता है। तो इस प्रकार जो है कल्पनाएँ दूर हो जाती है। कृष्ण सूर्य के समान है और परम सत्य विषयक भौतिकतावादी कल्पनाएँ गहनतम अर्धरात्रि के समान है। तो बहुत लोग भगवान के बारे में कल्पनाएँ करते हैं। कल्पना करने से भगवान के बारे में नहीं जान सकते हम। शास्त्रों को पढ़ना होगा। शास्त्र में बताया गया, भागवतम में बताया गया भगवान के बारे में। तो इसलिए हमें शास्त्रों की जो प्रामाणिकता है उसको स्वीकार करना होगा। ये कोई कपोल कल्पना नहीं है शास्त्र, इसका बहुत सारा प्रमाण है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि आ, हमारे Srimad Bhagavatam में, हम Srimad Bhagavatam अभी पढ़ रहे हैं, तो Srimad Bhagavatam में बताया गया है कि आ, जब व्यासदेव ने लिखा था पाँच हजार साल पहले, उसमें बताया गया कि ढाई हजार साल बाद बुद्ध अवतार होगा, तो बुद्ध अवतार हुआ। उसके बाद ये भी बताया गया था कि साढ़े चार हजार साल में स्वयं भगवान भक्त रूप में आएंगे चैतन्य महाप्रभु, और उनका कहाँ जन्म होगा, माता सची, पिता का नाम जगन्नाथ मिश्रा, ये सब भी लिखा हुआ था। गंगा तट के किनारे जन्म होगा, कौन सी जगह पे, मायापुर में, कहाँ पे वो संन्यास लेके रहेंगे जगन्नाथपुरी में, वो सब भी लिखा है। एग्जैक्टली वही हुआ। ठीक है, भगवान के अवतार के बारे में लिखा है। यहाँ तक कि चाणक्य पंडित के आने का भी बताया गया है। चाणक्य पंडित ऐसे एक बालक को राजा बनाएंगे, मौर्य वंश, चंद्रगुप्त मौर्य, ये भी सब कुछ जो है भागवतम में हमारा जो भी दिया हुआ है वैसा वैसा हो रहा है। ये कोई कल्पना नहीं है, कोई भागवत ऐसे रचना नहीं कर सकते नॉर्मल लोग, क्योंकि व्यासदेव स्वयं भगवान कृष्ण के ही अवतार है। वो भागवतम भी साहित्यिक अवतार है भगवान का। तो इसीलिए भागवतम का आश्रय हमें ग्रहण करना चाहिए और कल्पनाओं से दूर रहना चाहिए।
भगवत गीता में टेन पॉइंट इलेवन में भगवान कहते हैं कि अपने शुद्ध भक्तों पर कृष्ण विशेष कृपा करते हैं। तो भगवान स्वयं भक्तों के हृदय में शुद्ध ज्ञान का प्रकाश उत्पन्न करते हैं और समस्त संदेह को, अंधकार को दूर करते हैं। तो इसलिए हमें भगवान की, कृष्ण की सेवा में सबसे उत्तम सेवा है सेवन मुखे ही जीवा दो, जीवा से सेवा करना। कृष्ण प्रसाद खाना है और कृष्ण नाम जप करना है। हरे कृष्णा हरे कृष्णा, कृष्ण कृष्णा, हरे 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 राम हरे राम राम राम, हरे हरे। ऐसा करके कोई भी व्यक्ति इस ज्ञान के प्रकाश से प्रकाशित हो सकता है। अतएव भगवान द्वारा भक्ति के हृदय को प्रकाशित करने का दायित्व भगवान स्वयं अपने ऊपर लेते हैं और जब कोई भगवान की भक्ति में आगे बढ़ना चाहते हैं, स्वयं कृष्ण उनका मदद करते हैं। भक्त कभी भी अंधकार में नहीं रह सकता, क्योंकि भगवान द्वारा प्रकाश प्राप्त होता है। किंतु जो लोग सीमित शक्ति से चिंतन करते हैं, उनके साथ ऐसा नहीं होता, क्योंकि वो लोग चिंतन करते हैं, भगवान के लिए कल, बारे में कल्पनाएँ करते हैं, र्यूमर उड़ाते हैं, लेकिन शास्त्रों को नहीं मानते हैं। तो इस इस प्रकार से हम भगवान को नहीं जान सकते हैं। भगवान को जानने के लिए हमें Srimad Bhagavatam प्रामाणिक वैष्णवों से श्रवण करना पड़ेगा और विनीत श्रोता होना पड़ेगा। विनीत मतलब विनम्र। तो विनम्र, विनम्रता ही ये योग्यता है। श्रद्धापूर्वक और ध्यानपूर्वक श्रवण करना पड़ेगा। तो इसलिए जो लोग ललकारते हैं कि कहाँ है भगवान और भगवान के प्रमाण को चुनौती देते हैं, चुनौती देकर कोई भगवान को नहीं जान सकता है। भगवान के प्रति सरेंडर होकर ही जान सकते हैं। चुनौती देकर समय नष्ट करने से अच्छा आ, कोई एक साल तक कम से कम एक साल तक तो कृष्ण के शरणागत होकर देखे तो कितना ही उनको कृष्णा के बारे में ज्ञान प्राप्त होगा जब वो प्रामाणिक वैष्णवों का संगति करेंगे और विनम्रता से प्रैक्टिस करेंगे तो it's not very tough. तो इसलिए चुनौती देकर समय नष्ट नहीं करना चाहिए। तो भगवान कोई बाध्य नहीं है कि हम उनको चैलेंज दे, अगर आप है तो सामने आए, नो। हम भगवान का दास हैं, भगवान नहीं है। भगवान कोई, जैसे हम लोग भगवान को बोलते हैं हमें ये चाहिए, वो चाहिए, वो चाहिए। भगवान रेस्टोरेंट का वेटर नहीं है कि हम ऑर्डर देंगे और हम ये बिल दे रहे हैं, पे कर रहे हैं तो आप ये खाना वो खाना लाओ। नहीं, ऐसा सोचना हमारा मूर्खता है। हम भगवान के दास हैं। जीवेर स्वरूप है कृष्ण नित्य दास। तो इस प्रकार जो है भगवत भक्ति के द्वारा ही हम भगवान को जानने के लिए योग्य बनते हैं या भगवान के बारे में हमें दिव्य ज्ञान प्राप्त होता है। यही सीखने का पूर्ण विधि है। इस प्रकाश के द्वारा भक्त आत्मा तथा पदार्थ के अंतर को सही सही समझ पाता है। आत्मा और भौतिक शरीर का जो अंतर है, ये अगर कोई सही समझ जाए तो वो भौतिक आसक्ति से ऐसे ही मुक्त हो जाएंगे।
इस जो ये आत्मा और पदार्थ की ग्रंथि भगवान द्वारा खोली जाती है, ये भी एक बहुत बड़ा रहस्य है। कंफ्यूज होना कि मैं शायद मन हूँ, मैं शायद शरीर हूँ, नहीं, हम आत्मा है। तो इसलिए ये जो ग्रंथि है, इसे अहंकार कहते हैं, फॉल्स ईगो। मैं ये शरीर हूँ, ये सबसे बड़ा फॉल्स ईगो है, मिथ्या अहंकार जिसे कहते हैं। तो ये अहंकार झूठा है और इसी अहंकार के कारण व्यक्ति इसी ग्रंथि अहंकार के कारण ही अपने आप को शरीर मानता है। और जैसे ही भगवान की सेवा करने से ये ग्रंथि जो है शिथिल हो जाती है और जितना भी शक का बादल है ना, वो नष्ट हो जाता है। जैसे बादल हट जाता है तो सूर्य की रोशनी साफ साफ आती है, वैसा होता है। तो मनुष्य अपने स्वामी का दर्शन करने लगता है, कृष्ण का दर्शन करने लगता है और दिव्य प्रेमा भक्ति में वो लग जाता है। तो भौतिक जगत में जीव स्वयं कर्म बंधन की सृष्टि करता है और जन्म जन्मांतर को अच्छे कर्म, बुरे कर्म को भुगतने के लिए आता रहता है। तो ये बहुत बड़ी एक प्रकार से अज्ञानता है कि हम कर्म करते रहते हैं और फल भुगतने आते रहते हैं, तो बार बार मरने का जो है हमें कष्ट मिलता रहता है। तो इससे अच्छा क्यों ना हम भगवत भक्ति करें, प्रेमा भक्ति में लग जाए और कर्म बंधन से मुक्त हो जाए, फिर कोई भी कर्म की प्रतिक्रिया उत्पन्न नहीं होगी। धन्यवाद। हरे कृष्णा।